Welcome students. In previous lecture we have studied thrust and pressure. Now we are going to study pressure in fluids. So fluid होता क्या है? क्योंकि प्रेशर तो हमें समझ में आ गया, प्रेशर क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया। अब हम देखेंगे कि प्रेशर फ्लूइड्स में कैसे काम करता है। तो फ्लूइड्स, फ्लूइड्स क्या होता है पहले तो ये जान लीजिए। तो फ्लूइड्स क्या होते हैं? Fluid means any substance which has no fixed shape and has ability to flow. मतलब ऐसा सब्सटेंस जिसकी अपनी कोई फिक्स शेप नहीं होती, ठीक है ना, यानी कि जिस कंटेनर में डालोगे वो उसी कंटेनर की शेप ले लेगा। दूसरा, उसकी एबिलिटी होती है कैसी, फ्लो करने की। It has the ability to flow is called fluid, उन्हें हम फ्लूइड कहते हैं। तो ऐसी कौन सी चीज है जिसकी अपनी कोई फिक्स शेप नहीं होती और जो फ्लो कर सकता है? तो हमारे पास दो ही चीजें आती हैं, एक तो लिक्विड और दूसरा गैसेस, ठीक है ना। तो लिक्विड्स एंड गैसेस, ये दो चीजें ऐसी हैं जो जिनकी कोई फिक्स शेप नहीं होती, जिस कंटेनर में आप डाल दोगे वो उसी कंटेनर की शेप ले लेता है, ठीक है ना। जैसे इस फ्लूइड को मैंने इस बीकर में डाल दिया तो इस बीकर की शेप ले ली, ऐसे इस गैस को मैंने इस बैलून में डाल दिया तो इस बैलून की शेप ले ली इस गैस ने, ठीक है ना। तो गैसेस और लिक्विड्स ये जो होते हैं फ्लूइड्स की कैटेगरी में आते हैं। क्लियर है? Fluids have weight and exert pressure on walls and base of container. अब फ्लूइड्स जो होता है इसका अपना एक वजन होता है, ठीक है ना, क्योंकि डेंसिटी तो इसमें भी होगी, तो इसका अपना एक वेट होगा और ये भी प्रेशर डालता है, क्योंकि हम क्या पढ़ रहे हैं, प्रेशर इन फ्लूइड्स, फ्लूइड्स के अंदर हम प्रेशर देख रहे हैं, तो ये, ये भी जो है प्रेशर क्रिएट करता है, ठीक है ना। कैसे क्रिएट करेगा? वॉल्स के साइड में जो वॉल्स हैं, जिस वॉल्स के अंदर ही घिरा हुआ है, तो उन वॉल्स के ऊपर प्रेशर डालेगा, साथ में बेस पे प्रेशर डालेगा, ठीक है ना। तो fluids have weight and exert pressure on walls and base of container. Container के बेस में भी ये प्रेशर डालता है और वॉल्स पे भी प्रेशर डालता है। इसी तरीके से गैसेस भी जो है अपने चारों तरफ जो वॉल है, the wall in which the gas is surrounded by, तो gas exerts pressure on these walls. If it is enclosed in a container, exert pressure in all directions. अब हम पढ़ेंगे कि फ्लूइड्स के अंदर प्रेशर कैसे काम करता है। तो देखिए, इसको समझने से पहले हमें एक Buoyancy को समझना पड़ेगा। अब Buoyancy क्या होता है?
बायंसी। तो देखिए आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि पानी के अंदर जब हम कुछ चीज़ें डालते हैं तो कुछ चीज़ें तो ऐसी होती हैं जो पानी के अंदर बैठ जाती है नीचे, और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो पानी के अंदर सिंक नहीं होती, मतलब उसमें इमर्ज नहीं होती, बल्कि क्या करती हैं, फ्लोट करती हैं, ठीक है ना। तो कुछ तो फ्लोट करती हैं और कुछ उसमें सिंक कर जाती हैं, ठीक है। तो ये चीज़ जो है हमें कौन समझाता है, बायंसी समझाती है। आप लोगों ने देखा होगा कि जैसे भी कोई भी बोतल है उसको आप टाइटली पैक करो, जैसे कोई भी खाली बोतल कोका कोला पेप्सी वगैरह की कोई भी खाली बोतल हो, उसको आप उसको सील पैक करो आप टाइटली, और फिर उसको आप पानी के अंदर डुबोने की कोशिश करो खाली बोतल को, ठीक है ना। तो आप हाथ का प्रेशर लगाओगे तब तक तो ठीक है, और जैसे ही आप अपना हाथ हटाओगे वो क्या होगा, वापस ऊपर की तरफ आ जाएगी। आएगी कि नहीं आएगी ऊपर की तरफ? ये तो आपने किया होगा, और आपको और नहीं किया तो करके देखना घर पे, ठीक है ना। तो कहने का मतलब अगर ये ऊपर की तरफ आई है, ठीक है ना, कि हमने इसको प्रेशर डाला नीचे की तरफ, नीचे की तरफ हमने फोर्स लगाया इसके ऊपर, ठीक है ना, और जैसे ही हमने फोर्स हटाया तो ये ऊपर की तरफ आ गई। तो इसका मतलब अगर ऊपर की तरफ आई है तो इसका मतलब अपवर्ड कोई फोर्स लगा होगा इसके ऊपर, ठीक है ना, क्योंकि हमने तो डाउनवर्ड फोर्स लगाया था। जैसे ही हमने डाउनवर्ड फोर्स हटा दिया ये चीज़ वापस ऊपर आ गई, इसका मतलब कोई ना कोई फोर्स लगा है जिस जो कि इसको ऊपर लेके आया है, उस फोर्स को हम क्या बोलते हैं, अपवर्ड फोर्स, ठीक है ना। तो ये जो प्रोसेस है कि फ्लूइड जो होता है वो सब्सटेंस के ऊपर एक अपवर्ड फोर्स क्रिएट करता है, इसी को हम क्या बोलते हैं, बायंसी बोलते हैं। तो बाइंड फोर्स कौन सा हो गया? बाइंड फोर्स को हम अपथ्रस्ट फोर्स भी बोलते हैं। और थ्रस्ट का मतलब मैंने बताया दिया, थ्रस्ट का मतलब क्या होता है, थ्रस्ट का मतलब फोर्स ही होता है, ठीक है ना। और यहाँ पे कैसा थ्रस्ट है, अप थ्रस्ट, मतलब ऐसा फोर्स जो कि ऊपर की तरफ लगे, ठीक है ना, जो चीजों को ऊपर की तरफ लेके आए, तो इसको हम टेक्निकली क्या बोलते हैं, बाइंड फोर्स बोलते हैं। तो बाइंड फोर्स की डेफिनेशन क्या है, the upward force exerted by a liquid on a body which is immersed in the liquid is known, is known as the upthrust or buoyant force. कहने का मतलब कि जो बाइंड फोर्स होता है वो सिर्फ और सिर्फ किस में लगता है, लिक्विड्स पे लगता है, ठीक है ना। पहली चीज तो ये आप ध्यान में रखो कि लिक्विड पे ही ये लगेगा। और ये क्या करता है? ये चीज़ों को ऊपर की तरफ लेके आता है, ठीक है ना। जो भी चीज़ें हम इसमें डुबोने की कोशिश करेंगे लिक्विड के अंदर, ये उस लिक्विड के ऊपर एक अपवर्ड फोर्स लगाएगा, उसको ऊपर की तरफ लेके आने की कोशिश करेगा। तो the upward force exerted by a liquid, liquid के द्वारा जो ऊपर की तरफ अपवर्ड फोर्स जो लगता है, ठीक है ना, किन के ऊपर? उन चीज़ों के ऊपर जो कि हम उसके अंदर सबमर्ज करते हैं, मतलब उसके अंदर डुबोने की कोशिश करते हैं, मतलब उस बॉडी के ऊपर जो कि हमने उसमें डुबोने की कोशिश की है, उसके ऊपर अपवर्ड फोर्स जो लगता है उसे हम क्या बोलते हैं? अपथ्रस्ट या फिर बाइंड फोर्स बोलते हैं। और ये जो टेंडेंसी है पानी की, लिक्विड, सॉरी पानी बोल दो, पानी मतलब लिक्विड हम बोलेंगे ना, तो लिक्विड में वाटर भी आ गया, तो जरूरी नहीं है लिक्विड पानी हो, मतलब कोई भी लिक्विड चीज़, किसी भी लिक्विड चीज़ की जो टेंडेंसी है चीज़ों को ऊपर की तरफ ढकेलने की, उस टेंडेंसी को हम क्या बोलते हैं? बायंसी बोलते हैं। The tendency of a fluid to exert an upward force on an object placed in it is called buoyancy. अब बायंसी किस किस पे डिपेंड करती है? तो buoyancy depends on density of the liquid, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। जो बायंसी है वो डेंसिटी के ऊपर डिपेंड करती है कि जिस लिक्विड में आप उसको इमर्ज कर रहे हो उस लिक्विड की डेंसिटी क्या है, ठीक है ना। तो buoyancy depends on the density of the liquid in which the body is immersed. तो आप किस तरह के लिक्विड के अंदर आप चीज़ों को डुबो रहे हो तो उसके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है ना। जैसे हनी की अपनी डेंसिटी होती है, हनी, ठीक है ना, और वाटर की अपनी डेंसिटी होती है। तो जो भी लिक्विड चीज़ें हैं तो सबकी अपनी अपनी डेंसिटी होती है। अब एक नया कॉन्सेप्ट आ गया हमारे सामने, डेंसिटी। तो डेंसिटी होती क्या है बेसिकली? तो डेंसिटी क्या होती है? डेंसिटी को हिंदी में क्या बोलते हैं? हिंदी में इसको बोलते हैं घनत्व, कितना घनत्व है उसके अंदर। तो इंग्लिश डेफिनेशन क्या होगी इसकी कि इसको इंग्लिश में बोलते हैं हम the quantity of matter contained by an object, ठीक है ना। मैंने इसमें लिखा नहीं है, आप नोट कर लो। The quantity of matter contained in an object, किसी भी ऑब्जेक्ट में कितना मैटर जो है उसने कंटेन किया हुआ है, ठीक है ना, वो डेंसिटी होती है। तो कोई भी सब्सटेंस कितना मैटर कंटेन करेगा तो हमें सब्सटेंस को फिक्स करना पड़ेगा ना पहले, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैथमेटिकल जो टर्म आती है वो कैसी आती है कि it is the, it is the, इसको ऐसे बोलो आप कि it is Defined as the mass per unit volume, ठीक है ना। तो मैथमेटिकली क्या होगा, मास पर यूनिट वॉल्यूम, मतलब एक फॉर्मूला बनता है इसका। तो डेंसिटी को हम रो से डिनोट करते हैं, ये जो सिंबल होता है इसको रो बोलते हैं, ठीक है ना। तो रो से हम इसको डिनोट करते हैं और रो किसके बराबर होता है, मास अपॉन वॉल्यूम, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, वॉल्यूम को फिक्स करेंगे। जैसे मान लीजिए वॉल्यूम आप एक यूनिट वॉल्यूम ले लो, तो यूनिट वॉल्यूम जैसे कि हमने या तो, अ, वन मिलीमीटर क्यूब ले लेंगे, या फिर वन सेंटीमीटर क्यूब लेंगे, या फिर वन मीटर क्यूब ले लो। मतलब एक, एक यूनिट क्वांटिटी आपको फिक्स लेनी है और फिर हम देखेंगे कि जो उसके अंदर कंटेंट है, ठीक है ना, जो उसका मास है वो किसके पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, डेंसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। तो इस मैथमेटिकल एक्सप्रेशन के हिसाब से इसकी ऐसा यूनिट हम निकाल सकते हैं। तो डेंसिटी की ऐसा यूनिट क्या होगी, केजी पर मीटर क्यूब। हर एक अलग-अलग सब्सटेंस के लिए अलग-अलग डेंसिटी होती है। जैसे गोल्ड की डेंसिटी अलग है, सिल्वर की डेंसिटी अलग है, और किसी भी लिक्विड की जैसे कि वाटर की डेंसिटी अलग होगी, ठीक है ना। तो डेंसिटी अलग होती है। तो इसको समझने के लिए आप सम-, अ, सपोज कोई कंटेनर ले लेते हैं हम, ठीक है ना, कोई फिक्स मैंने कंटेनर ले लिया और उसको मान लो मुझे यहाँ तक उसको फिल करना है, ठीक है ना, यहाँ तक मुझे उसको भरना है बिल्कुल। तो इतने में आप एक, एक बार आप गोल्ड भर लो इसके अंदर, ठीक है ना, फिर उसका आप मास निकालना, फिर दूसरे केस में आप इसमें सिल्वर भर लो, ठीक है ना, चांदी आप इसमें भर लो, उतनी भरनी है आपको, फिर उसका मास निकालो, फिर तीसरे केस में आप इस लेवल तक इसमें पानी भर लो और फिर उसका मास निकालो आप। तो हमने क्या किया, वॉल्यूम तो हमने फिक्स कर दिया, लेकिन जब हम मास कंपेयर करेंगे तो गोल्ड का मास ज़्यादा होगा सिल्वर के मास से, और सबसे कम मास किसका होगा, वाटर का मास, ठीक है ना। तो इससे क्या समझ में आया कि the quantity of matter contained in a substance, कि सबसे ज़्यादा मैटर किसमें कंटेंट होगा, गोल्ड के अंदर सबसे ज़्यादा मैटर होगा, उससे कम होगा सिल्वर में, और उससे कम होगा लिक्विड के अंदर। क्लियर है ये चीज़?